तो गाइस शहर में एक SERIAL KILLER BACHA घूम रहा है जो काफ़ी सारे लोगों को मार रहा है, तो इसीलिए गाइस हम उस बच्चे को मारने के लिए यहाँ पे आए हैं। अभी तक गाइस आप लोगों ने पार्ट वन और पार्ट टू नहीं देखा है तो जाके पहले देख लेना, बाद में ये देखने के लिए आना। यहाँ पे गाइस काफ़ी बड़ी लंबी इंग्लिश में यहाँ पे कुछ नोट लिखी हुई आ रही है, लेकिन मुझे समझ में आ गया है कि उसमें क्या लिखा हुआ आ रहा है। तो चलो गाइस फटाफट से इसको स्किप मारते और गाइस फटाफट से चलते हैं। तो दोस्तों उस नोट के मुताबिक हमें सबसे पहले एक कैट को ढूंढना है, टॉय कैट जो गैरेज में, लेकिन गाइस हमारे पास में शायद से मुझे ऐसा लग रहा है कि जो बच्चा है वो आ रहा है, इसकी वजह से हमको मीटर में दिखा रहा है। लेकिन गाइस अभी बच्चा शायद से नहीं आ रहा है, मैं बाहर जाके एक और बार चेक कर लेता हूँ, लेकिन गाइस बच्चा हमारे पास आ रहा है। चलो गाइस मैं यहाँ पे छुप जाता हूँ। तो भाई साहब थोड़ी देर यहाँ पे वेट करने के बाद जो बच्चा है वो यहाँ से चला गया। तो चलो गाइस फटाफट से दरवाजा को ओपन करते और सीधा चलते हैं गैराज में। गैराज सामने, लेकिन गाइस बच्चा हमारे आसपास है, लेकिन कोई बात नहीं गाइस फटाफट से जो सामने जो कैट रखी है टॉय कैट, उसको मैं उठा लेता हूँ फटाफट से। ये रही टॉय कैट हमारी। और भाई साहब इस तरफ गैरेज का दरवाजा उसको खोल के मैं सीधा बाहर चला जाता हूँ। यहाँ पे गाइस घर के बाहर एक डॉग खड़ा हुआ है, उसको मुझे डिस्ट्रैक्ट करना है। तो चलो गाइस फटाफट से घर के बाहर से चलते हैं। और भाई साहब इस तरफ तो डॉग मुझे दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन गाइस यहाँ पे डॉग मुझे दिख गया। ये रहा डॉग, और भाई साहब क्या ही खतरनाक डॉग है ये। लेकिन अभी इसको डिस्ट्रैक्ट कैसे करना है मुझे पता नहीं, लेकिन भाई साहब क्या ही खूंखार डॉग है, इसके दांत कितने बड़े बड़े हैं और भाई साहब इसकी आंखें बहुत ज़्यादा चमक रही हैं। यहाँ पे एक और डोर है, मैं इसको ओपन करके अंदर चला जाता हूँ, लेकिन भाई साहब कहीं वो बच्चा आ ना जाए, कहीं हमको थप्पा ना कर दे। भाई साहब डॉग तो काफ़ी बड़ा है, लेकिन हमको देख के कुछ रिएक्ट नहीं किया, पता नहीं क्यों। तो भाई साहब हम जो टॉय कैट लेके आए थे वो डॉग के सामने रखनी होगी ताकि वो जो डॉग है वो डिस्ट्रैक्ट हो जाए और बसने का स्टार्ट कर दे। तो भाई साहब डॉग है वो डिस्ट्रैक्ट हो चुका है। अभी गाइस मुझे ऐसा लग रहा है कि वो बच्चा आवाज़ सुन के यहाँ पे ज़रूर आएगा, मुझे ऐसा लग रहा है। और भाई साहब हमारे प्लान के मुताबिक जैसे ही वो बच्चा आएगा उसको ये डॉल दिखानी है ताकि वो डर जाए। और भाई साहब वो आ चुका है और उसने हमें उसको डॉल दिखानी, शायद से यहाँ से बाहर निकल जाना है। भाई साहब वो डॉल दिखा देगा ताकि वो जो चाम है वो नीचे गिरा दे और हम उसको उठा ले जाके। यहाँ पे गाइस नीचे लिखा हुआ है कि now collect the char summoning charm. भाई साहब फटाफट से चलते और जो चाम है उसको कलेक्ट कर लेते हैं। भाई साहब ये बच्चा शायद से चला गया है, मुझे ऐसा लग रहा है वो गिरा के वहाँ पे जो हाथ में लेके आया था वो उसने गिरा दिया है चाम। तो चलो गाइस फटाफट से उसको कलेक्ट कर लेते हैं। तो भाई साहब यहाँ से अभी बच्चा चला गया और ये रही हमारी चाम। तो गाइस फटाफट से इसको मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। तो भाई साहब ये जो टास्क है हमने कंप्लीट कर दिया है। अभी गाइस नेक्स्ट टास्क हमारा आ चुका है। Let's finish this now. Find the match, match box and the burn the everything in the play room and when the child come in the lock both the doors and the playgrounds are escaped and let's child burn in fire. Okay guys मुझे ऐसा पढ़ने का आता नहीं है, लेकिन कोई बात नहीं, जैसा पढ़ा हुआ सब कुछ ठीक ही था। अभी गाइस फटाफट से किचन में चलते, किचन में जैसे मैच बॉक्स कलेक्ट कर लेते हैं हमारा किचन। तो भाई सब यहाँ पे मैच बॉक्स पड़ा हुआ है, तो चलो गाइस ये मैंने उठा लिया यहाँ से। लेकिन बच्चा शायद से आ रहा है, मैं यहाँ पे छुप जाता हूँ। शायद से अभी बच्चा शायद से हमारे प्यार के पीछे था कहीं पे, लेकिन भाई साहब मुझे अभी तो कहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है। खैर चलो दोस्तों अभी निकलते हैं यहाँ से। अभी गाइस हमारा जो टास्क है वो ये है कि हमको सीधा प्ले रूम में जाना है और प्ले रूम में जाके सब कुछ है वो जला देना है ताकि वो बच्चा आए और दोस्तों बच्चा भी जल के राख हो जाए। यहाँ पे गाइस एक और डोर है, ये मेन डोर है, इसको खोल के मैं सीधा बाहर जा सकता हूँ। और भाई साहब इस बार ही हम इस बच्चे का एंड कर देंगे, इस बच्चे को हम जला के राख कर देंगे। भाई साहब कितनी दूर है प्ले ग्राउंड में, जहाँ से पीछे गया था, घर के पीछे मुझे जाना है। और जो बच्चा है शायद से बहुत ज़्यादा धीरे चलता है। तो भाई साहब अभी खैर हम आ चुके हैं यहाँ पे। ये रहा डोर, हमारा कुत्ता कहाँ गया यहाँ से पता नहीं, कुत्ता कहीं चला गया है। लेकिन भाई साहब ये रहा डोर और भाई साहब इसको मैं ओपन करके सीधा अंदर चला जाता हूँ। अभी गाइस यहाँ पे ये जो प्ले ग्राउंड है उसको सब कुछ मुझे जला देना है, राख कर देना है। यहाँ पे जो मैच बॉक्स में किचन से उठा के लेके आया हूँ भाई साहब उसको ये सारा का सारा जो घर है मैं जला देता हूँ। लेकिन वो बच्चा शायद से आ रहा है। अभी गाइस हमारा काम है फटाफट से इसको जला के राख कर दे। तो चलो गाइस मैं यहाँ पे आग लगा देता हूँ फटाफट से। तो भाई साहब अभी हमने यहाँ पे आग लगा दी है। जैसे ही बच्चा इस रूम में आता है मैं सीधा ये दरवाजा खोल के बाहर चला जाऊंगा और दोस्तों बाहर से दरवाजा लॉक कर दूंगा ताकि वो बच्चा कहीं से बाहर न निकल पाए। अभी तो गाइस वो बच्चा दिखाई नहीं दे रहा है, पता नहीं कहाँ चला गया है। अबे कहाँ मर गया अबे सुबह सुबह, अबे जल्दी आ चल, मुझे कल सुबह पनवेल भी निकलना है। बच्चा आ रहा है भाई साहब, अलर्ट दिखा रहा है और बच्चा आ चुका है। और भाई साहब इस छड़ी से मैं उसको डरा देता हूँ। और चलो भाई साहब अभी हमारा काम है यहाँ से फटाफट से बाहर निकल के सीधा रूम को लॉक कर देता हूँ भाई साहब, ताकि वो बच्चा है वो अंदर जल के राख हो जाए। भाई साहब हमने रूम है वो लॉक कर दिए। अभी भाई साहब जो बच्चा है वो शायद से जल रहा है। अबे भाई साहब बच्चा पूरा का पूरा जल रहा है, लेकिन भाई साहब ये बच्चा नहीं है तो एक शैतान है। तो भी गाइस आज हम इस SERIAL KILLER को यहाँ पे जला के राख करके मार डालेंगे। भाई साहब बच्चा है वो दरवाजे के पीछे आ रहा है, लेकिन भाई साहब अभी पूरा जो बच्चा है वो जल के राख होने वाला है थोड़ी ही देर में। तो भाई साहब अभी बच्चा है वो शायद से जल रहा है। अबे जलना चल, सुबह बच्चा है वो मर गया है भाई साहब। तो चले गाइस आज की वीडियो यहीं पे खत्म करते हैं दोस्तों। अगर आपको वीडियो देख के मजा आया हो तो गाइस फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो। अगर दोस्तों चैनल पे नए हो, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दो गाइस। फटाफट से सब्सक्राइब करो जाके। चलो फटाफट से लाल वाला जो बटन है उसको फटाफट से दबा दो। तो चले गाइस मिलते हैं ऐसी और एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत।